Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, बहुत बार क्या होता है कि हम ऑनलाइन पेमेंट करते हैं paytm से, phonepe से, google pay से, और हम जैसे ही यूपीआई ट्रांसफ़र करते हैं तो हमारा जो पेमेंट है वो हमारे बैंक अकाउंट से कट जाता है और यहाँ पे मैसेज भी आ जाता है हमारे बैंक से कि इतना रुपए अमाउंट डेबिट हो चुका है। लेकिन हमने जिस शॉप पे या फिर जिस इंसान को पैसा ट्रांसफ़र किया रहता है यूपीआई से, उसके पास ना तो कोई मैसेज आता है और ना ही कोई भी confirmation उसके एप्लीकेशन में दिखाता है और जो पेमेंट होता है वो प्रोसेसिंग में चला जाता है। तो दोस्तों, इससे प्रॉब्लम ये होता है कि जिसको आपने पैसा भेजा है वो मानता नहीं है कि आपने उसको पैसा भेजा है, क्योंकि न तो उसके बैंक अकाउंट में वो अमाउंट जमा हुआ रहता है या तो फिर उसको कोई भी मैसेज नहीं मिलता है। तो आज की इस video में आपको यही बताने वाला हूँ कि अगर आपका जो पेमेंट है वो प्रोसेसिंग में जा चुका है और आपने जिसको पैसा भेजा है उसको पैसा रिसीव नहीं हुआ है, तो किस तरीके से आप यहाँ पे जिसको भी पैसा आपने भेजा है उसके पास मैसेज सेंड कर सकते हैं कि आपने पैसा भेज दिया है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग video होने वाली है, आप इस video को पूरा एंड तक देखिएगा। और video को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और इस video को लाइक कर दीजिए। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अभी जो आज की इस video में आपको ट्रिक बताने वाला हूँ वो सिर्फ मुझे अभी तक paytm में पता चला है कि इस तरीके से इसको आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप दूसरे एप्लीकेशन से यहाँ पे पेमेंट किए होंगे तो उसमें अभी आपको यहाँ पे हेल्प नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको अपना जो paytm का जो एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना होगा। paytm का एप्लीकेशन अगर आप ओपन करेंगे, आपको यहाँ पे थ्री लाइन्स दिख रहा होगा। थ्री लाइन्स पे आपको क्लिक करना होगा और थ्री लाइन्स पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ढेर सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा हेल्प एंड सपोर्ट का। सिंपल आपको यहाँ पे ये हेल्प एंड सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो अभी तक आपने जितना भी ट्रांजैक्शन किया होगा अपने paytm से, जितने भी merchant को पेमेंट किया होगा या फिर जितने भी अपने फ्रेंड्स को पेमेंट किया होगा, सारा कुछ आपको यहाँ पे शो कर देगा रिकॉर्ड। और यहाँ पे आप वो वाला ट्रांजैक्शन देख सकते हैं जो कि आपका payment processing में जा चुका है। सिंपल आपको वो वाले ट्रांजैक्शन पे क्लिक करना होगा एक बार। तो आप उसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे एक हेल्प एंड सपोर्ट वाला चैट ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको बता दिया जाएगा कि आपने किस बैंक अकाउंट से किस डेट पे और कहाँ पे आपने पैसा ट्रांसफ़र किया है। तो यहाँ पे आपको ये सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस भी मिलेंगे साथ ही साथ। उसमें से एक ऑप्शन होगा आपका merchant did not receive money. आपको सिंपल ये वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। आप ये वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अभी तो ये वाला जो मेरा ट्रांजैक्शन है, अगर आप मेरा स्क्रीन पे देख रहे होंगे तो ये वाला जो ट्रांजैक्शन है मेरा, इसमें ये मेरा सक्सेसफुल हो चुका है, पेंडिंग में नहीं गया था इसलिए मुझे वो वाला ऑप्शन नहीं मिला। लेकिन अगर आपका जो ये ट्रांजैक्शन है वो पेंडिंग में जा चुका होगा तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा सेंड रिसीव मैसेज, ऐसा करके आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसको कि आप क्लिक करेंगे तो जिस भी merchant को आपने पेमेंट किया होगा तो उसके speaker से वो जो साउंड आता है कि इतना रुपीज़ रिसीव हुआ paytm पे, वो आपको यहाँ पे सुनने के लिए मिल जाएगा। और अगर आप किसी को मैसेज भेजना चाहते हैं इस तरीके से तो मैसेज भी उसके मोबाइल में चला जाएगा और उसको कंफर्म हो जाएगा कि हाँ तुमने पैसे भेज दिए हैं, अभी प्रोसेसिंग में है, और वो बाद में उसको मिल जाएगा।
दोस्तों ये ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे इस टाइम पे आपका जो पेमेंट होगा उसके बैंक अकाउंट में रिफ्लेक्ट नहीं करेगा, मतलब जो अमाउंट है उसके बैंक अकाउंट में ऐड नहीं होगा, लेकिन बस इस तरीके से आप यहाँ पे मैसेज जो है वो सेंड कर सकते हैं और बता सकते हैं कि हाँ आपने जो पेमेंट है वो भेज दिया है और वो थोड़ी देर में उसके बैंक अकाउंट में जमा हो जाएगा। तो दोस्तों होप करता हूँ आपको आज की ये वाली इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। आपको कैसी लगी हमारी आज की video कमेंट करके जरूर बताइएगा और साथ ही हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।